फ्रेंड्स, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका cooking passion चैनल में। फ्रेंड्स, गर्मियाँ चल रही हैं तो ड्रिंक्स और शेक हम सभी को पसंद होते हैं। अगर शेक का नाम ले तो हमारे माइंड में सबसे पहले मैंगो शेक का नाम आता है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए चाहिए हमें 4 कटे हुए मैंगो, थोड़े से कटे हुए पिस्ता, थोड़े से कटे हुए बादाम, थोड़े से कटे हुए काजू, थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। फ्रेंड्स, ये ऑप्शनल है, आप इसको स्किप भी कर सकते हो। हाफ कप चीनी, केवड़ा एसेंस। फ्रेंड्स, ये भी ऑप्शनल है, आप इसको भी स्किप कर सकते हो। अगर डालना हो तो 1 ड्रॉप ही डालें। एक बड़ा कप ठंडा मिल्क। फ्रेंड्स, मैंगो को अब हम ब्लेंडर जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब चीनी को ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, मीठा आप अपने अकॉर्डिंग रखें, कम या ज़्यादा, जैसा भी आपको पसंद हो। अब मिल्क को ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा सा मिल्क बचा कर रख लिया है, बाद में ऐड करेंगे टेक्सचर को देखकर। अब इसको ब्लेंड कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है। अब आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। देखिए कितना क्रीमी और स्मूथ इसका टेक्सचर है। अब इसको सर्विसिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। फ्रेंड्स, अब इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़े से ग्लास में बादाम डालेंगे, थोड़े से काजू डालेंगे, थोड़े से पिस्ता डालेंगे, थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डालेंगे। आप स्किप भी कर सकते हो, ऑप्शनल है। अब मैंगो शेक को डालेंगे, आइस क्यूब डालेंगे, ऊपर से गार्निशिंग के लिए फिर से ड्राई फ्रूट डालेंगे, थोड़े से बादाम डालेंगे। फ्रेंड्स, आप कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हो जो आपको पसंद हो। थोड़े से काजू डालेंगे, थोड़े से पिस्ता डालेंगे, टूटी फ्रूटी डालेंगे। आपको नहीं पसंद है तो स्किप कर सकते हो। फ्रेंड्स, केसर को भी डालेंगे, ये ऑप्शनल है, आपको नहीं पसंद तो इसको भी स्किप कर सकते हो। केसर के कुछ धागे डालेंगे। फ्रेंड्स, हमारा मैंगो शेक रेडी है। आप इसको पीकर एंजॉय करें। अगर आपको हमारी शेक की रेसिपी अच्छी लगी तो आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, हमारे वीडियो को सभी के साथ शेयर करें। Thanks for watching.